टी आई हितेंद्र नात शर्मा को देखने पहुँचे रिवा विधायक राजेंद्र शुकला मीडिया को जानकारी देते हुए विधायक राजेंद्र शुकला ने बताया कि डॉक्तरों की टीम पूरी लगा दी गई है जबलपुर और भोपाल से हेलिकॉप्टर के माध्यम से डॉक्तरों की टीम रिवा पहुच रही है डॉक्तरों की टीम रिवा पहुचने के बाद पूरी टीम एक साथ इलाज करेगी अभी मिनेर्वा अस्पताल के डॉक्तर और रिवा के सुपर स्पेसलेटी के डॉक्तर अभी बुली इनके कंद्रे और हाट के बीच में भसी हुई है डॉक्तर्स यहां के शुपर स्पेशल्डी के हैं राके सोनी और प्रेयंग शर्मा और यहां के डॉक्तर्स हैं वो सब देख रहे हैं तो डॉक्तरों को और बुलाने के बाद कही गई है भोपाल से स्टिरायू के डॉक्तर कनेरे पेंट से और उनकी टीम हेलिकॉप्टर से रवाना हो गई है और जबलपूर से डॉक्तर निमिश वो रवाना हो गए है तो मुझे लगता है कि दो गंटे के अंदर हाल जवल्पू वाले टॉक्टर और चार गंटे के अंदर भोपाल वाले डॉक्टर सब यहां जाएंगे तब तक हितेजनाज शर्मा को इस्टेबल रखने में हमारे मिनर्वास तदाल के जो डॉक्टर्स हैं और जो सुपर इस्पेशल्डी के डॉक्टर्स यहां गए हैं वो कह रहे हैं कि चार पांच घंटे छे गंटे इनको इस्टेबल करने में हमें कोई परिशानी नहीं है और यह डॉक्टर्स आजाएंगे तो फिस पूरी टीम मिलके और यहां आज एक जो इलाज है वो शुरू होगा अभी बाहर ले जाने के लिए डॉक्टर नहीं कर रहे हैं बलके बाहर के डॉक्टरों के यहां बुलाया है तो हेलिकॉप्टर से भी और बाई रोड भी डॉक्टर जवर्पुर से बोपाल से यहां आ रहे हैं इन डॉक्टरों को बिखाने के लिए बाहर ले जाने के बचाने पर ज्यादा फोकस है तो अपरादी जो है वो तो अभी कस्टडी में हैं तो कारण पर अब आशा पता चलेंगे जैसे देखने को हैं लेकिन अभी पहली प्रास्मचता है टी एप अचाना की जान को बचाना उसके लिए जो भी प्रयास है वो सारे किये जा रहे हैं अपराद करता है तो अपराद करता है तो अपराद को सजा देने में सरकार कोई कसर छोड़ती नहीं प्रांसफर को लेकर के कुछ विवाद चलते हैं लेकि इस बगार के अपराद फुरी किये जाते हैं अपराद को अपराद को अपराद को अपराद को बचाना है